हेलो एवरीवन गाइस, नॉर्मली जब होम ट्यूशन टीचर गार्जियन से फीस बढ़ाने की बात करता है तो नॉर्मली जो होम ट्यूशन होता है उसके हटने के जो चांसेस है वो क्या है, बन जाते हैं। गाइस जब भी फीस बढ़ाने की बात आती है तो भाई पेरेंट्स क्या है, एग्री नहीं करते हैं और उसके चक्कर में या तो होम ट्यूशन चला जाता है या फिर फीस जो पहले मिल रही होती है वही होम ट्यूशन टीचर को मिलती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं होम ट्यूशन फीस बढ़ाने का क्या सही तरीका है, कैसे गार्जियन के साथ डील करें, किस तरीके से फीस को लेके बात करें। तो गाइस इस टॉपिक पर हम इसी वीडियो में बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात आती है कि जब आप होम ट्यूशन पढ़ाने के लिए स्टार्ट करते हैं, किसी भी गार्जियन के यहाँ जब आप होम ट्यूशन पढ़ाने के लिए स्टार्ट करते हैं, जब भी पहली बात बात आपकी होती है, तो जब भी पहली बार बात होती है आपकी, तो देखो इनिशियली जो आप पेमेंट रख रहे हो, जिस पेमेंट पे बात कर रहे हो, उस पेमेंट पे आप बात कर लो, उसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। लेकिन उसके साथ में एक बात आप ये भी कह दीजिए गार्जियन से कि अगर बच्चे का क्लास चेंज होगा, जब भी नेक्स्ट ईयर बच्चे का क्लास चेंज होगा, तो उस समय क्या है, फ़ीस क्या है, टेन परसेंट इंक्रीमेंट हो जाएगी। मतलब फ़ीस जो है टेन परसेंट बढ़ जाएगी। जब जब बच्चे का क्लास चेंज होगा तो बच्चे की जो फ़ीस है वो टेन परसेंट क्या है, बढ़ती जाएगी। अब देखिए इससे क्या होगा, जैसे मान लीजिए किसी बच्चे को क्या है, आपका पढ़ाया वो समझ में आ रहा है, अब वो बच्चा क्या है, जब नेक्स्ट क्लास में जाएगा तो फिर आपको क्या है टेन परसेंट फीस क्या है बढ़ी हुई मिलेगी। फिर उसके बाद अगर उस बच्चे को फिर से समझ में आता है तो फिर से जब वो नेक्स्ट क्लास में जाएगा फिर से आपको क्या है टेन परसेंट फीस आपको क्या बढ़ी हुई मिलेगी। अब यहाँ पर बात ये आती है कि भाई हमने टेन परसेंट की पेरेंट्स से बात तो कह दी, क्या वो वास्तव में देंगे? तो देखो होता क्या है कि जब आपका ट्यूशन स्टार्ट होता है किसी भी पेरेंट्स के यहाँ, जब भी आप ट्यूशन स्टार्ट करते हैं तो आपको इनिशियली बोलना पड़ेगा कि होम ट्यूशन की जो फीस अभी रखी गई है ये इस साल के लिए रहेगी और जब भी नेक्स्ट क्लास आएगी तो फिर फीस क्या है टेन परसेंट बढ़ जाएगी। और एक बात ध्यान रखिएगा कि नेक्स्ट क्लास बोलिएगा, नेक्स्ट ईयर मत बोलिएगा, क्योंकि अगर आपने नेक्स्ट ईयर बोला तो होगा क्या, जैसे मान लीजिए आपका ट्यूशन अक्टूबर में लगा तो फिर वो नेक्स्ट ईयर की बात करेंगे कि भाई आप जो है अक्टूबर में फ़ीस बढ़ाइएगा, वो आपसे ये चीज़ बोलेंगे। तो इसलिए नेक्स्ट क्लास हमेशा बोलेगा कि भाई नेक्स्ट क्लास से जो फीस होगी वो टेन परसेंट बढ़ जाएगी। अब देखो इस जगह कुछ पेरेंट्स आपके साथ क्या है कहेंगे कि भाई हम फीस नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन ज़्यादातर पेरेंट्स क्या एग्री कर जाते हैं। ज़्यादातर पेरेंट्स शुरुआत में क्यों एग्री कर जाते हैं, क्योंकि शुरुआत जब होती है और जब बच्चों को शुरुआत में समझ में आ रहा होता है तो पेरेंट्स कहते हैं कि भाई अभी का देख लेते हैं, बाद का बाद में देखा जाएगा।
शुरुआत में जनरली लोग क्या एग्री कर जाते हैं। अब देखो जब उसके बाद क्या होता है कि जब आपके पढ़ाने का जो मेथड है अगर वो अच्छा होता है, बच्चे को समझ में आता है, बच्चा सेटिस्फाई होता है और गार्जियन भी आपके साथ सेटिस्फाई होते हैं, तो फिर क्या है वो क्या है जल्दी से टीचर चेंज करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि एक अच्छा टीचर मिल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और जब वो चेंज करना नहीं चाहेंगे तो कहीं ना कहीं आपने ऑलरेडी शुरुआत जब ट्यूशन की की थी, आपने पहले ही बताया था कि भाई टेन परसेंट फ़ीस क्या है नेक्स्ट क्लास में फिर से बढ़ जाएगी, और जब भी आप क्लास चेंज होगी तब तब फीस क्या है टेन परसेंट बढ़ेगी। तो वो अपना माइंड मेकअप करके पहले से चल रहे होंगे, तो उनको पता है कि भाई फ़ीस क्या है बढ़ने वाली है। और जब आप जब बच्चे का नेक्स्ट क्लास आता है तो आपको एक बार रिमाइंडर देना है कि नेक्स्ट क्लास स्टार्ट होने वाला है, तो फिर जो फीस रहेगी वो टेन परसेंट बढ़ के इतनी फ़ीस आपके बच्चे की क्या हो जाएगी। जब आप इस तरीके से करेंगे तो फिर क्या होगा कि अगर पेरेंट्स को नहीं लगाना होगा ट्यूशन, उनको बच्चे के लिए नीड नहीं होगी आपकी, तो ही वो आपको हटाएंगे, अदरवाइज़ आपका जो ट्यूशन है वो कंटिन्यू रहेगा। बस फोकस करने की ये बात है कि जो आपका वन ईयर है, जो आपका ड्यूरेशन है, उसमें आप बहुत अच्छा पढ़ाएं। और एक यही तरीका हो सकता है जिससे आप क्या है पेरेंट्स को पहले ही बता के फ़ीस क्या है ऑटोमेटिक बढ़ा सकते हो। और इसके अलावा कोई और तरीका नहीं कि भैया आप उसके लिए कुछ और कर लें कि आप फ़ीस बढ़ा पाएँ। और देखो एक तरीका ये भी कह सकते हैं कि जैसे कुछ पेरेंट्स होते हैं वो क्या एक टारगेट सेट करते हैं, वो ये कहते हैं टीचर से कि भाई आप मेरे बच्चे का इतना परसेंटेज लिखवा दो तो मैं तुम्हारी फ़ीस क्या बढ़ा दूंगा, मतलब वो ये चीज़ कह देते हैं। तो देखो अगर कोई पेरेंट्स ऐसा है जो कहता है कि भाई इतना परसेंट लिखवा दो, तो आपको अगर उस टारगेट के बेसिस पे चलोगे तो अगर आपने टारगेट अचीव करवा दिया तो कई बार क्या फ़ीस बढ़ जाती है, और अगर टारगेट अचीव नहीं करा पाए तो वही फ़ीस क्या है फिर आपकी नहीं बढ़ती है। तो देखो पर्सन टू पर्सन ये चीज़ें वेरी करती हैं, लेकिन देखो टारगेट वाली जो चीज़ है वो क्या है उसको क्या है नहीं लेना चाहिए। उसका रीज़न यही है कि भाई आप किसी बच्चे की हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं ले सकते हो कि भाई वो बच्चा इम्प्रूव कर ही जाएगा। आप अपनी तरफ से प्रयास कर सकते हो, कोशिश कर सकते हो, उसको समझा सकते हो। और देखो अगर आप अपने ऊपर पूरी जिम्मेदारी लो, ले लोगे कि भाई मैं इसको इतना परसेंट दिलवा दूंगा, तो फिर क्या होगा, वो बच्चा मेहनत क्या है नहीं करेगा, उसका जो गार्जियन होगा वो मेहनत नहीं करेगा, वो सोचेगा अरे टीचर को जिम्मेदारी दे दी है, दिलवा देगा तो ठीक है, नहीं तो जो है फीस नहीं बढ़ेगी, उसकी क्या दिक्कत है, वो खुद मेहनत करेगा टीचर। तो पेरेंट्स के दिमाग में ये बात आ जाती है और उसके चलते क्या है वो बच्चे का जो रिजल्ट है वो इम्प्रूव नहीं हो पाता है। तो इसलिए आपको क्या है फोकस करना चाहिए भाई टेन परसेंट का मेथड पे। तो वो मेथड क्या है काफ़ी बेटर है कि आप जब आपका ट्यूशन स्टार्ट होता है उसी समय आप अपनी टर्म्स एंड कंडीशन बता दें कि भाई आपकी जो अभी फ़ीस है जब क्लास चेंज होगी, जब बच्चा नेक्स्ट क्लास में आएगा तो फीस क्या टेन परसेंट बढ़ जाएगी। फिर अगर आप फिर उसके बाद भी कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट ईयर तो फिर से टेन परसेंट फिर बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से अगर आप बात करोगे तो आप मान के चलिए कि भाई फ़ीस आपके बढ़ने की पूरी पूरी उम्मीद हो जाएगी। और 99% केसेस में क्या भाई फ़ीस अगर आप ऐसे डील करते हो तो फिर फ़ीस आपको बढ़ी हुई मिलती है।
और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है जो आप पूछना चाहते हैं तो आप नीचे comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। और होम ट्यूशन teaching के रिगार्डिंग वीडियो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जरूर जाइए। प्लेलिस्ट का नाम है होम ट्यूशन होम ट्यूटर। इस प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो आपको क्या होम ट्यूशन teaching के रिगार्डिंग सारे वीडियो मिल जाएंगे। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके लिए हम और भी ऐसे लेटेस्ट वीडियो लाते रहेंगे। And thanks watching our video.